Students, Good Morning, Class 4th, Hindi 2nd, व्याकरण, 14th chapter, 1st lecture, बेटा ये विलोम सब्द है, विलोम सब्द क्या होते हैं? एक दूसरे का विपरीद अर्थ पताने वाले सब्दों को हम विलोम सब्द कहते हैं, जैसे पूरब का विलोम हुआ पस्चिम, ये क्या हुआ? उल्टा, विपरीद, तो इसकी पूरब की विपरीद दिशा बेटा क्या है? पस्चिम, तो दोनों सब्द एक दूसरे के विलोम है, विलोम का अर्थ होता है उल्टा, ठीक है? उसको हम विलोम कहते हैं, तो चलिए कुछ विलोम सब्द पढ़ते हैं और आपको याद करना है, जैसे छोटा, छोटा का विलो अनेक, ये विपरी तार्थक सब्द भी कह जाते हैं, पाप का विलोम पुन्य और बेटा सच का विलोम जूट, उदय का विलोम अस्त, ताजी का विलोम बासी, सत्र का मित्र, इसी प्रकार है भीतर का विलोम बाहर, प्राता का विलोम सायम, आशा का विलोम निराशा, सक्त क का विलोम नरम और वीर का विलोम बेटा कायर प्राचीन का विलोम होता है नमीन प्राचीन मिस पुराना और नमीन नया तीब्र का मंद और पाना पाना क्या होता है कोई चीज मिलना जैसे किसी को कोई चीज मिली तो वो क्या होता है बेटा पाना तो पाना का उल्टा क्या हुआ होना विपरीत तार्थ सब्द ग्यान का विलोम अज्यान ग्यान किसे कहते हैं जिसके अंदर बहुत ग्यान हो बुद्धी हो तो अज्यान जिसको कुछ ना आता हो और अंधेरा जहां पे कुछ दिखाई न देता हो बेटा उसको क्या कहते हैं अंधेरा तो अंधेरा का विलोम क्या होता है उजाला रोसनी हो जहां पे उसको क्या कहते हैं उजाला लंबा का विलोम छोटा जो छोटा व्यक्ति होता हम लोग क्या कहते हैं उसको बौना छोटा बौ तो ये विलोम सब्द बेटा आपने ये विलोम सब्द अभी फर्स्ट रम में पढ़ेते अब यहां से आपको ये पढ़ने है जै का विलोम पराजे और सुर का विलोम सुर किसको कहते है देवताओं को सुर का विलोम असुर किसको कहते है बेटा राक्चस को उतार का से आपको सेकेंटरम का पढ़ना है उपर का नीचे आरंब का अंत आरंब किसको कहते हैं शुरुवात का अंत सर्दी का गर्मी नर का नारी और साधारण का अशाधारण भला का बुरा भला का विलोम क्या होता है बेटा बुरा आदी का विलोम होता है अंत और चतुर का विलोम होता है मूर्क लाप का विलोम होता है बेटा हानी गुड का आउगुड जिस ब्यक्ति के अंदर अच्छाईया उसको क्या कहते हैं उसके अंदर गुड है आउगुड दुरगंद गीला का सूख और देशी का विलोम होता है विदेशी क्या होता है अपने देश और विदेशी जो विदेश का हो दूप का छाओ, सकरा का चोड़ा और उत्तीड का अनुत्तीड, हिट का अहिद, विजय का पराजे और बेटा मित्रता का विलोम सत्रता अब आप लोग ये विलोम सब्द बेटा पढ़ चुके अब ये 10 विलोम सब्द 26 से लेकर 35 तक ये आपको सेकंट रम में अपनी नोट बुक पे लिखना है और लिखने के साथ बेटा आपको लर्न भी करना है और ये आपको बुक में फिल करना है जो दिये गए सब्दों के व विलोम सायम और टीब्र का मंद इसी प्रकार इधर है उतार का विलोम चड़ाओ आरंब का विलोम अंद और बेटा भला का विलोम बुरा और सुगंद का विलोम दुर्गंद सक्रा का विलोम चोड़ा ठीक है अगला ये भी आपको बेटा बुक में ही फिल करना है सही विलोम स बनाना जैसे ग्यान है तो इसमें हमने आ जोड दिया तो अज्ञान हो गया हिंसा है इसमें आ जोड दिया तो क्या बन गया अहिंचा कुसल में आ जोड दिया तो अकुसल साधारण में आ जोड दिया तो असाधारण यह सारे आ जोड कर बनाने हैं सब्द अपरचीत अस्वस् कर लिखना है अब सही विलोम सब्द चुनकर आपको लिखना है जैसे इसमें ये कई विलोम सब्द दिये गए है लेकिन इसमें से इसका विलोम क्या होगा वो आपको बेटा लिखना है जैसे उतार का चढ़ाओ चतुर का विलोम मूर्ख ठीक है और कोमल का कोमल का विलोम कोमल का क्या होता है कठोर भला का विलोम बुरा दिन का विलोम राद मान का विलोम अपमान तो ये सारे आपको इधर फिल करने है इसमें से छाट कर बेटा इधर फिल करने है अगला है रंगीन सब्दों के विलोम सब्द लिख कर आपको वाग के पूरे करने है जैसे सूर्य पूरब में निकलता और पस्चिम में अस्थ होता है ठीक है अब अग्यान के अंदकार को ग्यान के प्रकास से भगा सकते हैं तो यहां पे आपको अंदकार फिल करना है और इसमें बेटा ग्यान फिल करना है अदालत में सच जूट का फैसला हो गया तो यह क्या ह सच जूट क्या है एक दूसरे के विलोम है विप्रीत है तो यहां पे सच फिल करना है ठीक है रेगिस्तानी छेत्रों में दिन गरम और रात ठंडी होती है तो यह दिन और रात यह दोनों एक दूसरे के विलोम है तो दिन गरम और रात ठंडी होती है ठीक है मैंने पुस्तक को को आदी से अन्त तक पढ़ा आदी का विलोब बेटा थिपिकाई यहां पर आपको अन्त करना है आपका यह लेक्चर्षपनिस हुआ बेटा आपका यह चैप्टर भी फिनिस हुआ और यह सारा आपको अपनी बुक में फिल करना है और जो 10 मैंने बताये थे आपको विलोम सब्द वो नोट बुक में आपको लिखना है और लिखने के साथ साथ आपको बेटा लर्न भी करना है अगला लेक्चर कल पढ़िएगा थेंक यू क्लास